Hello my beautiful souls, welcome to my YouTube channel tarot with Shivi triple eight. Dear, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे से अपना इनर वर्क कर रहे हैं। अगर आप मेरे चैनल पर आए हैं तो रिक्वेस्ट करूंगी सब्सक्राइब करें इस चैनल को, एंड अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो लाइक दिस वीडियो। गाइस, ये एक जनरल कलेक्टिव और टाइमलेस रीडिंग है। Okay, so let's start your reading. देखते हैं आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स क्या हैं। Let's see. Okay guys, तो आपके पर्सन की करंट एनर्जी क्या है? सबसे पहले तो गाइडेंस का कार्ड आया है, मास्टर। आपके पर्सन का जो क्राउन चक्रा है ना, वो इस वक्त में एक्टिव है, यानी कि आपके पर्सन को गाइडेंस आ रही है। जैसे आ, ऐसा समझें कि आप जब आगे बढ़ते हो तो आपको कुछ मैसेजेस अंदर से मिलते हैं कि ये करना है, ये नहीं करना है, ये करना है। कॉलिंग आती है, जिसे हम कॉलिंग बोलते हैं, लाइक कॉलिंग आ रही है, अंदर से कॉलिंग आ रही है, वो वाली एनर्जी है ये कि आपके पर्सन को अंदर से कॉलिंग आ रही है कि ये करना है, ये नहीं करना है। गाइडेंस आ रही है आपके पर्सन को कहीं ना कहीं। अगर आपके पर्सन को अंदर से कॉलिंग आ रही है और वो एक एक बार को उसको इग्नोर कर दे रहे हैं या सुन नहीं पा रहे हैं, तो वही चीज़ बाहर से भी कंफर्मेशन के तौर पर उनके सामने आ रही है। लाइक बाहर से भी यूनिवर्स उनको उस चीज़ को लेकर कंफर्म कर रहा है कि देखो जो तुम्हारे अंदर से आ रहा है ना, वही गाइडेंस है, तुम्हें बाहर से भी वही सेम गाइडेंस सुनने को मिल रही है। It means कि तुम्हें करना ही है इस वक्त में। ऐसा आपके पर्सन के साथ अभी हो रहा है।
दूसरा ना, इस पर्सन को ट्रैवलिंग के विजन आ रहे हैं, ठीक है, ट्रैवलिंग के विजन आ रहे हैं, जैसे ये पर्सन किसी ट्रेन में बैठकर जा रहे हैं, किसी बस में बैठकर जा रहे हैं। जब आपकी ये जर्नी स्टार्ट होती है ना तो आपको ऐसे, अ, ऐसे ड्रीम्स ज़रूर आते हैं। बहुत सारे लोग को ऐसे ड्रीम्स आते हैं जो, जो ट्रेन में बैठकर कहीं जा रहे हैं, अ, बस में बैठकर कहीं जा रहे हैं, कुछ साइकिल पर बैठकर जा रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें पता है क्या शो करती हैं, ये कार्ड आया तो मैं बता देती हूँ। ये चीज़ें ये शो करती हैं कि आपको जैसे मान लीजिए आपको दिख रहा है कि आप ट्रेन में बैठ के जा रहे हैं तो आप एक रफ्तार से अपनी जर्नी में बढ़ रहे हैं। अगर आप साइकिल पे बैठ कर जा रहे हैं तो आपकी जर्नी बहुत स्लो चल रही है, ठीक है। अगर आप ड्रीम में देखते हो खुद को कि आप साइकिल पर बैठ के जा, जा रहे हो, इसका मतलब कि आप अपनी जर्नी में बहुत स्लो चल रहे हो, या पैदल चल रहे हो तो और भी स्लो चल रहे हो, बस से जा रहे हो, ऑटो से जा रहे हो, तो इस तरीके के मैसेजेस आते हैं आपको। तो आपके पर्सन को भी ना इसी तरीके के ड्रीम्स दिखाई दे रहे हैं कि वो मतलब ऐसी जगहों पर बैठे हुए हैं और चले जा रहे हैं। जब आप इस जर्नी में थोड़ा आगे आ जाते हैं स्पिरिचुअल जर्नी में, तो आपको ऐसे ड्रीम्स आते हैं कि आप एरोप्लेन से जा रहे हो, ठीक है। जब आपको एरोप्लेन वाले ड्रीम्स आने लगे ना, तब समझ लीजिए कि आपकी स्पीड, आपकी जर्नी बहुत स्पीड अप हो चुकी है, यानी कि बहुत स्पीड से जा रही है और आप बहुत अच्छा कर रहे हैं, उड़ रहे हैं आप, ठीक है। ऐसे ये तरीका होता है परखने का आपके ड्रीम्स के थ्रू। तो आपके पर्सन को ना कुछ ऐसे ही ड्रीम्स आ रहे हैं। ये ड्री-, ये जो मैसेज है आपके पर्सन की तरफ से निकल कर आया है, लेकिन मैंने एक्सप्लेन आपके लिए भी कर दिया ताकि जिनको भी ऐसे ड्रीम्स आ रहे हो वो जल्दी जल्दी से comment section में शेयर करें कि किसको ऐसे ड्रीम्स यहाँ पर भी आते हैं, बस के, ट्रेन के, एरोप्लेन के। ओके, तो आपके पर्सन को ऐसे ड्रीम्स आ रहे हैं और कहीं ना कहीं इनर कॉलिंग बहुत हाई है इस वक्त में, मतलब हर चीज़ जैसे अंदर से पहले से ही पता चल जा रही है, जैसे कुछ हो रहा है सामने तो जैसे अंदर से ही पता चल जा रहा है कि ये होने वाला है। आपके पर्सन हैरान है कि आखिर ये उनके साथ कैसे हो रहा है, उनको कैसे पता चल रहा है कि ये होने वाला है, या फिर उनको कैसे समझ में आ रहा है कि ये होने, मतलब इंट्यूशन बेसिकली इस पर्सन की हाई हो गए हैं। वो बात अलग है कि अभी नए नए हैं आपके जो पर्सन इस चीज़ में, तो इंट्यूशन को सुनना उस पर्सन के लिए उतना ज़्यादा आसान नहीं है, लेकिन एक बार इंसान ये तो सोचता है कि यार ये तो मैं जस्ट सोच ही रहा था और ये चीज़ हो रही है सामने, तो एक बार को उसको ना वो चीज़ होती है कि, अ, ये कैसे हुआ अभी तक, क्योंकि उसका दिमाग उन चीज़ों पर था नहीं, इंट्यूशन, इनर वॉइस, ये सब चीज़ें शायद उसको मालूम भी नहीं, लेकिन इतनी चीज़ तो उसको प्रैक्टिकली समझ में आ रही है कि मैंने सोचा या मैंने ड्रीम्स में देखा एग्जैक्टली वैसा ही हो रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ इस पर्सन को ना बड़ा हिट कर रही है कि ये क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है, कि जो मेरे को अंदर से गाइडेंस आ रही है वही बाहर से लिखा दिखाई दे रहा है, वही बाहर से लोग बोल रहे हैं। अ, जब यूनिवर्स आपको अपनी प्रेजेंस शो कराना स्टार्ट करता है तो इसी तरीके की चीज़ें आपके आसपास होती हैं कि आप जो सोचोगे उसका आंसर मिल जाएगा, उसका कंफर्मेशन मिल जाएगा, कोई वीडियो सामने आ जाएगी, आप रो रहे होगे तो कोई ऐसा आपका सामने स्टेटस आ जाएगा जिसमें बहुत अच्छे से शब्द लिखे होंगे जिससे आप हील हो जाएंगे। तो आपको लगता है कि कोई ना कोई है जो आपकी हेल्प कर रहा है। कुछ वैसी ही चीज़ें आपके पर्सन अनुभव कर रहे हैं इस वक्त में, बिल्कुल एग्जैक्टली वैसी ही।
ओके, एंड इस पर्सन को ना आपके तरफ बहुत स्ट्रॉन्ग खिंचाव महसूस हो रहा है, बहुत ही ज़्यादा खिंचाव। इंटेंसिटी का कार्ड है, जैसे कोई आपको अपनी तरफ खींचता है ना, अपनी तरफ बुलाता है, ऐसी जैसे इस पर्सन को आप खींच रहे हो, अपनी तरफ बुला रहे हो। ऐसा क्यों हो रहा है? कहीं ना कहीं इस पर्सन की आ, इस पर्सन की जो ऊर्जा है वो ऊपर की तरफ उठी है। जब इस पर्सन की ऊर्जा जो है वो ऊपर की तरफ उठी है, जो थ्री डी के लोग हैं इस पर्सन के साथ रह रहे थे, उनसे ये पर्सन ऊपर की तरफ उठे हैं। जब ऊपर की तरफ उठे हैं तो इनसे इनको कनेक्टिविटी फील नहीं होगी, मतलब इन लोगों से इस पर्सन को कनेक्टिविटी फील नहीं होगी और इसे आप अपनी तरफ खींचोगे, ठीक है। तो वो एनर्जी मेरे को यहाँ पर नजर आ रही है। अगर सोल कनेक्शन है तो ये पर्सन को ऊर्जा ऊपर की तरफ उठने के बाद उन लोगों से कनेक्शन कम फील होता है जो मैट्रिक्स के लोग हैं, उनके साथ ज़्यादा कनेक्शन फील होता है। जैसे आपने देखा होगा कि जब आप इस जर्नी में आगे बढ़ते हैं तो आपको बहुत कम लोगों से बात करने का मन होता है और आप उन्हीं से बात करना पसंद करते हैं, उन्हीं को सुनना पसंद करते हैं जो आपको समझ सके या जिनको आप समझ सको, क्योंकि सब आपको नहीं समझ पा रहे होते हैं। बिल्कुल उसी तरीके की एनर्जी आपके पार्टनर की है कि उनको लग रहा है कि सब उनको नहीं समझ पा रहे हैं, ठीक है, कोई भी इनको नहीं समझ पा रहा है, तो इनसे उनको कोई कनेक्टिविटी फील नहीं हो रही मैट्रिक्स के लोगों से, और आप इस पर्सन को अपनी तरफ खींच रहे हो। लाइक इंटेंसिटी आपकी इस पर्सन के साथ बहुत हाई है, लाइक कनेक्शन में, है ना। तो आप आपको चाह ना चाहते हुए भी ये पर्सन मतलब चाहते हुए भी ये पर्सन आपको इग्नोर नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। ना चाहते हुए जैसे इस पर्सन का मन हो रहा है कि आपसे बात करें, आपको अपनी बातें बोलें, आपको you know कितना भी ईगो क्यों ना हो, कितना भी ईगो क्यों ना हो, कोई भी ईगो यहाँ पर काम नहीं कर रहा है। जैसे लग रहा है कि कोई बहुत स्ट्रांगली बुला रहा है अपनी तरफ कि मेरी तरफ आओ, ऐसा ये पर्सन फील कर रहे हैं। और जैसे इस पर्सन को लग रहा है कि अब मैं रुक भी नहीं सकता, ठीक है, क्योंकि ईगो जैसे आप ऊपर उठे ही तब हो जब आपका ईगो ब्रेक हुआ है। जब तक ईगो नहीं हटता तब तक इंसान ऊपर उठता नहीं है, फिर धीरे धीरे ईगो और ब्रेक होता है तब और ऊपर उठता है। तो ईगो ऊपर उठे हैं तो इसका मतलब ईगो ब्रेक हुआ है, ईगो ब्रेक हुआ है तो अब आपकी तरफ आने से खुद को रोक भी नहीं पा रही, क्योंकि जो आपकी तरफ आने से रोक रहा था वो या तो मैट्रिक्स के लोग थे या फिर ईगो सेल्फ थी। तो वो दोनों ही चीज़ें यहाँ पर ध्वस्त होते हुए नज़र आ रही हैं। दूसरा कार्ड है पार्टिसिपेशन का एंड न्यू विजन का। जैसे इस पर्सन को ना एक, एक नया रास्ता मिल रहा हो, बहुत लंबे टाइम से अंधकार में जीने के बाद जैसे एक रोशनी सा एक रास्ता सा दिखाई दे रहा हो, एक नया विजन मिल रहा हो। ये भी आपको पता है कि आपका परसेप्शन शिफ्ट होता है जब आप जब आपको you know कहीं ना कहीं यूनिवर्स गाइड करना स्टार्ट करते हैं तो आपका परसेप्शन शिफ्ट होता है, एक नया विजन आपको मिलता है। सो न्यू विजन की एनर्जी है यहाँ पे, एक नया विजन इस पर्सन को मिल रहा है, एक न्यू मतलब स्टक सिचुएशन से एक ऐसी सिचुएशन से जहाँ पर बहुत अंधेरा था, जहाँ पर बहुत लटके हुए थे आपके पर्सन, वहाँ से जैसे एक नया रास्ता मिलना, जीने की एक दूसरी वजह मिलना, ठीक है, या फिर एक होप मिलना बेसिकली। सो वो यहाँ पर मैसेज है। जैसे इस पर्सन को अंदर से कॉलिंग आ रही कि तुम्हें किसी चीज़ में पार्टिसिपेट करना है, तुम्हें किसी चीज़ में पार्टिसिपेट करना है, तुम्हें किसी चीज़ में पार्टिसिपेट करना है, तुम तुम्हें कुछ करना है, तुम्हें कुछ करना है, इस तरीके के मैसेजेस इस पर्सन को चैनल हो रहे हैं, क्योंकि क्राउन चक्र एक्टिव है इस वक्त में। यूनिवर्स ने इस पर्सन का क्राउन चक्र एक्टिव कर रखा है।
आपको पता है कि जब आपको राइस मतलब जब आपकी अवेकनिंग करानी होती है यूनिवर्स को, तो कुछ लोगों की अवेकनिंग खुद से होती है कि वो खुद से ही बैठ जाते हैं, बहुत ज़्यादा योगा करते हैं, बहुत ज़्यादा जाप वगैरह करते हैं, उससे उनकी अवेकनिंग आती है या फिर उनकी कुंडली राइज करती है। दूसरा तरीका ये होता है कि आ, कुछ लोग गुरु की मदद से करते हैं, वो प्रॉपर उस चीज़ उस फील्ड को सीखते हैं। तीसरे वो लोग होते हैं जिन पर परमात्मा की दृष्टि पड़ जाती है कि भाई इसका उद्धार करना है, इसका कल्याण करना है। अब तीसरे वो लोग होते हैं। तो जब परमात्मा की दृष्टि आपके ऊपर पड़ रही है तो फिर वो जो कुछ भी काम होता है, आपके अंदर वाला जो भी प्रोसेस होता है, उसे परमात्मा खुद हैंडल करते हैं। तभी मैं आपको गाइड करती हूँ कि अगर आपकी स्पिरिचुअल अवेकनिंग सो एक सोल शॉक से हुई है तो कभी भी खुद प्रयास ना करें कोई भी इस तरीके का कि मैं कर लूँ ये सारी चीज़ें, क्योंकि जिसने आपको आ, जिसने आपको मतलब ट्रिगर किया है, जिसने अपनी जिसने आपकी सोल शॉक जिसने आपको सोल शॉक दिया है, वो जिसने आपकी वो चीज़ ट्रिगर की है, वही आपको पूरी यात्रा में आगे बढ़ा देगा, यानी कि परमात्मा। आपको अपने हिसाब से कोई करने की ज़रूरत नहीं है काम, ये अपने हिसाब से करके आदमी बिगाड़ लेता है। तो आपके PARTNER की भी वही एनर्जी है, जैसे कॉलिंग आ रही है कि पार्टिसिपेट करना है, ये सोल पर्पस के लिए कॉलिंग आ रही होगी इस पर्सन को कि पार्टिसिपेट करना है, कुछ करना है, कुछ करना है। उसके बाद कार्ड है मोरालिटी एंड ऑर्डनेस। यहाँ पर इस पर्सन की समझदारी में जैसे वृद्धि हो रही है, ठीक है। ये पर्सन अपनी शक्ल देख रहे हैं आईने में तो सोच रहे हैं कि इतना समझदार ये मैं ही हूँ, ठीक है। अपने आप में थोड़ा सा स्पेशल भी फील होता है इंसान को कि अरे यूनिवर्स की दृष्टि मेरे ऊपर पड़ी, अरे वाह। तो वो जो <laughs> एक एनर्जी होती है ना इंसान को उस समय पे थोड़ा सा ना वो भी फील होता है कि यूनिवर्स ने मुझे चुना है, मैं चोजन वन हूँ। तो वो चीज़ भी यहाँ पर नज़र आ रही है कि मैं इतना आम नहीं हूँ, मैं खास हूँ, मैं स्पेशल हूँ, वो चीज़ आ रही है। शुरुआत में वो चीज़ आती है, कहीं ना कहीं ईगो सेल्फ एक्टिव रहती है उस वक्त में, तो थोड़ी बहुत तो कहीं ना कहीं वो चीज़ आती है इंसान के मन में। धीरे धीरे जैसे जैसे उठते जाओगे वैसे वैसे बहुत कम हो जाएगी चीज़ें। लेकिन हाँ, एक चीज़ मैंने नोटिस की है इस जर्नी में आने के बाद, एक टाइम के बाद आपको आपको थोड़ा गुस्सा, एग्रेशन ना बढ़ जाता है। ये इस चीज़ पर नहीं बढ़ता कि आप बेवजह डिस्टॉर्टेड बिहेव करते हो, ये इस चीज़ पर बढ़ जाता है कि कहीं ना कहीं जब आप कुछ ऐसा देखोगे ना जो मतलब गलत है या फिर कुछ ऐसा कि जो जो आपको लगेगा सही नहीं है या फिर, तो तब आपका एग्रेशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। उसका कारण होता है क्योंकि आप वो चीज़ देख कर ना बर्दाश्त नहीं कर पाते हो। तो वो मेरे को यहाँ पर खैर खैर वो चीज़ छोड़िए, यहाँ पर मोरालिटी का कार्ड है, ऑर्डिनरीनेस का कार्ड है, जो दिखा रहा है कि आपके पर्सन की जो समझदारी है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है और आप, आप आपके जो पर्सन है वो अपने आप को थोड़ा खास सा महसूस कर रहे हैं, लाइक थोड़ा सा ना ऐसा कि हाँ मैं कुछ स्पेशल हूँ, ये मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। ये आपके PARTNER की राइट now energy है। एंड आपके बारे में क्या सोच रहे हैं? आपके बारे में तो देखिए गाइस, उन्हें समझ में आया कि आपसे कोई पास्ट लाइफ कनेक्शन है।
आपसे कोई ना कोई पास्ट लाइफ कनेक्शन है। अगर आपने ये चीज़ उनको बोली है कि हमारा पास्ट लाइफ कनेक्शन है, हम पास्ट लाइफ के ये हैं, पास्ट लाइफ के वो हैं, तब तो और इस पर्सन के दिमाग में वो चीज़ पहले से पड़ी हुई है तो वो और ज़्यादा सरफेस हो रही हैं। बाकी आपको काफ़ी क्रिएटिव बोल रहे हैं, आपको, आपको बहुत ही इंट्यूटिव, बहुत ही साइकिक, बहुत ही क्रिएटिव ये पर्सन आपको बोल रहे हैं। वाओ, और देखते हैं हम। आज के दिन में ये पर्सन आपसे बात करने वाले हैं। हालांकि कुछ लोगों का यूनियन दिखाई देता है, आपके पर्सन आपसे बात करेंगे आज के दिन में। एंड, uh, यस, आपके बारे में इस पर्सन की ये सोच है कि आप पूरी तरीके से बदल चुके हैं अपनी लाइफ के अंदर, ट्रांसफॉर्म हो चुके हैं। And high priestess and queen of coins दिखाता है कि स्टेबल भी हैं, साइकिक भी हैं, इंट्यूटिव भी हैं इस वक्त में, काफ़ी अच्छी एनर्जी में आप पहुंच गए हैं। ऐसी, ऐसी एनर्जी का इंसान इस पर्सन ने मैनिफेस्ट किया था। आपके पर्सन बेसिकली डिस्टॉर्शन से भागते हैं, उन्हें आपका डिस्टॉर्टेड एनर्जी देखा नहीं जाता, आपकी डिस्टॉर्शन से वो भागने लगते हैं आपसे, ठीक है, क्योंकि उनके अंदर खुद भी डिस्टॉर्शन है, कोई किसी की डिस्टॉर्टेड एनर्जी को हैंडल नहीं करना चाहता। तो वो आपके इस व्यवहार से, इस रवैये से आपके, अ, दूर भागने लगते हैं। लेकिन जैसे ही आप बैलेंस करते हो, जैसे ही आप पावर में आते हो, जैसे ही आप अट्रैक्टिव नज़र आते हो, ये पर्सन वापस से आपकी तरफ अट्रैक्ट होना स्टार्ट होते हैं। कोई भी हो, अट्रैक्ट दोबारा होता है, लेकिन यस, ये चीज़ भी निर्भर करती है कि सामने वाला आपकी डेस्टिनी में है कि नहीं। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं, आते हैं लेकिन उनका पार्टनर उन्हें एक्सेप्ट ही नहीं करता है। तो अगर डेस्टिनी में है तो कर ही लेते हैं, नहीं है डेस्टिनी में तो नहीं करता है। सो, लेकिन ऐसा देखा गया है एट्टी टू नाइन्टी परसेंट केस में कि इंसान वापस लौट कर ज़रूर आता है जब उसे रियलाइज़ होता है, लेकिन जब तक या तो इंसान दूसरी के साथ किसी के साथ आगे बढ़ चुका होता है या फिर डेस्टिनी में नहीं होते तो वो फिर मिल नहीं पाते, लेकिन रिटर्न ज़रूर आता है। ऐसा बहुत केसेस में देखा गया है कि रिटर्न आता है व्यक्ति, उसको अपनी गलती जब रियलाइज़ होती है। खैर, मुझे यहाँ पर फिलहाल यही नज़र आ रहा है। सो आज के दिन में आपकी बहुत अच्छी बात हो सकती है, कम्युनिकेशन आप अच्छे से कर सकते हैं। हालांकि आप, आप बहुत समझदार हैं तो कम्युनिकेशन तो आप अच्छे से ही करेंगे इस पर्सन के साथ, क्योंकि आप इनके बोलने से पहले ही जान जाते हो कि ये क्या बोलेंगे, आपसे ये क्या कहेंगे, आपको ये कौन सा दुखड़ा सुनाएंगे, आपको ये क्या बताएंगे। आप इनकी एनर्जी बोलने से पहले ही समझ जाते हो कि ये क्या बोलने वाले हैं। इंट्यूशंस आपके हाई होते हैं। तो ये चीज़ मेरे को यहाँ पर दिखाई दे रही है गाइस। ओके, पर्सनल रीडिंग जो भी लेना चाहते हैं व्हाट्सएप पे मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, आपको नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो, वीडियो पसंद आए तो like this video, subscribe my channel. Thank you guys.